नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल Hindi Sahitya Warta में। NTA ugc net विषय हिंदी की हमारी तैयारियां चली हैं। इससे पहले हमने Bhkti kal के उदय के कारण, Bhkti kal की समय सीमा इत्यादि के बारे में देख लिया था। आज हम पढ़ेंगे आलवार संत और Bhakti kavya के प्रमुख सम्प्रदाय और उनका वैचारिक आधार। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की। सबसे पहले हम देख लेते हैं आलवार संत के बारे में। दक्षिण भारत में जो भक्ति परंपरा रही उसमें वैष्णव भक्त और शैव भक्त हुए। तो जो वैष्णव भक्त थे वो कहलाए आलवार और इनकी संख्या थी बारह, जबकि जो शैव भक्त थे इनकी संख्या तिरसठ मानी जाती है और ये कहलाए नयनार। तो इसके अंतर्गत हम पढ़ेंगे वैष्णव भक्ति को, आलवारों के बारे में, आलवार जो संत थे उनके बारे में हम चर्चा करेंगे। तो देखिए, सबसे पहले है भक्ति आंदोलन के जो जन्मदाता थे वो कौन माने जाते हैं? वो आलवार को ही भक्ति के, भक्ति आंदोलन के जन्मदाता माना जाता है, क्योंकि जब जब विदेशी शासन कार्यों ने धर्म के ऊपर एक तरीके से हमला करना शुरू कर दिया तो उस वक्त इस तरीके के संतों ने ही अपने समुदाय, अपने देश के लोगों को इकट्ठा करने के लिए भक्ति का मार्ग अपनाया और उसमें जो आलवार थे उन्होंने अपना विशेष योगदान दिया है, इसलिए इनका यहाँ पर हम थोड़ा सा विवरण करेंगे। तो चलिए आगे देख लेते हैं कि यह विष्णु के उपासक थे। तो ये किसके उपासक थे? विष्णु भगवान की ये पूजा करते थे। आलवार का अर्थ होता है भगवान में डूबा हुआ, मतलब ईश्वर की स्तुति में जो निरंतर रहता है उसे क्या कहते हैं? आलवार कहते हैं। या दूसरा इसका अर्थ देखिए, जिसने अध्यात्म ज्ञान रूपी समुद्र में गोता लगाया हो, मतलब जिसने अध्यात्म रूपी ज्ञान रूपी समुद्र में क्या लगाया हो, एक तरीके से गोता लगाया हो, आध्यात्मिक दुनिया में जो हमेशा रहता हो, ठीक है, आध्यात्मिक ज्ञान में। और आगे देख लेते हैं इसके बारे में थोड़ी सी और जानकारी। आलवार संत कवि थे और इनका संबंध दक्षिण भारत के केरल से था। तो देखिए, ये बात हम पहले से ही शुरू से करते आ रहे हैं कि जो आलवार थे वो क्या थे? दक्षिण भारत के थे और ये संत कहलाते थे, ठीक है ना, संत कवि थे ये। और इनके पदों को रंगनाथ मुनि ने नलियार दिव्य प्रबंधम शीर्षक से चार भागों में संकलित किया है। तो देखिए, ये बेहद महत्वपूर्ण पंक्ति है कि इनके जो पद थे उनको किसने संकलित किया है? रंगनाथ मुनि ने। तो यहाँ से प्रश्न बन सकता है कि इनके जो पद थे आलवारों के, और पहली बात तो यह कि कितने पद थे वो हमने नीचे वाली लाइन में देखिए लिख दिया है कि इनके पदों की संख्या चार हजार है, ठीक है। और इनकी भाषा क्या थी? तमिल थी। और इन चार हजार पदों को किसमें किया था? नलियार दिव्य प्रबंधम। और कई बार इसका नाम कई जगह आपको मिलेगा दिव्य प्रबंधनम, ठीक है। तो नलियार दिव्य प्रबंधनम शीर्षक से चार भागों में इसको संकलित किया है रंगनाथ मुनि ने। अगला हम देख लेते हैं, अधिकतम आलवार निम्न जाति के थे। इनका मानना था कि भक्ति करना सबका समान अधिकार है। तो देखिए, जो आलवार थे वो क्या थे, उनमें अधिकतम क्या थे, वो निम्न जाति के थे और साथ ही साथ उसमें कुछ महिलाएं भी थे, ये हम आगे महिलाएं भी थी, ये हम आगे विस्तार से इसको और पढ़ेंगे कि जो आलवार थे वो क्या थे, निम्न जाति के थे। और देखिए इनका मानना यही था कि भक्ति जो है वो हर एक इंसान को उसको समान अधिकार है करने का, और ये ईश्वर को ही मानते थे कि ईश्वर सबका है, ठीक है। तो इसलिए ये सब जो भी हैं साधु संत हमेशा एक साथ रहते थे और इन्हें ऐसा ये कहते थे कि हम सब ईश्वर की संतान हैं, इसलिए हम एक हैं। क्लियर है। और आलवार कृष्ण और राधा की भक्ति करते थे। तो देखिए किसकी भक्ति करते थे ये, कृष्ण और राधा की, क्योंकि हमने पहले से ही पढ़ा है कि आलवार जो थे वो कहाँ से निकले, वैष्णव भक्ति से निकले हैं। तो क्लियर है। आगे हम देख लेते हैं बारह जो इनकी संख्या हमने देखी थी, बारह भक्तों में जो प्रमुख आलवार हैं उनके बारे में हम इसमें देखेंगे। हालांकि बारह के बारह इनके नाम उतने ज़रूरी नहीं है, अगर इनके नाम चाहिए होंगे तो मैं अगली वीडियो में वो भी आपको प्रोवाइड करवा दूंगा। अभी फिलहाल हम बारह में जो, जो प्रमुख हैं उनके बारे में देख लेते हैं। देखिए जो सबसे प्रमुख माने जाते हैं नम्मालवार, ये जो बारह आलवार भक्तों में सर्वाधिक लोकप्रिय थे। तो सबसे लोकप्रिय कौन है, नम्मालवार, और इनका पांचवां स्थान है। ये भी याद रखना दोस्तों आपने कि ये जो नम्मालवार हैं ये पांचवें आलवार माने जाते हैं। बारह आलवारों में सर्वाधिक लोकप्रिय थे। इनके अन्य नाम षटकोप या पराकुश भी विख्यात हैं। तो देखिए ये जो षटकोप है इनका नाम, ये है इनका संस्कृत का नाम, और परांकुश भी इनको कहा जाता है, ठीक है। इनका जन्म ताम्रपर्णी नदी के तट पर स्थित तिरुकुरुकर ग्राम में हुआ है। तो देखिए कहाँ इनका जन्म हुआ है, ताम्रपर्णी नदी के तट पर स्थित तिरुकुरुकर ग्राम में। क्लियर है दोस्तों। अगला है देखिए दिव्य प्रबंधम में एक हजार पद इन्हीं के ही हैं। तो देखिए यहां से इनकी जो प्रसिद्धि का पता चलता है कि ये कितने लोकप्रिय थे और क्यों इनको जो है श्रेष्ठ माना जाता है आलवार भक्तों में। तो क्योंकि एक हज़ार जो पद हैं इनके दिव्य प्रबंधम में, वो एक हज़ार क्या है, वो इन्हीं के हैं चार हज़ार में से। क्लियर है। आगे है इनकी पुस्तकों के नाम तिरुवायमोली, तिरुविरुतम, तिरुवर्गशरियम, पेरिय तिरुवंदादी, सहस्त्रगीति इत्यादि। तो देखिए ये जो सहस्त्रगीति इनकी रचना है, इसमें इन्होंने राम भक्ति की उपासना का उल्लेख किया है। और जो षटकोप हैं इनको राम भक्ति का प्रथम कवि भी माना जाता है। तो ये चीज़ भी आपको याद रखनी होगी दोस्तों कि जो षटकोप हैं ये क्या है, राम भक्ति का इनको प्रथम कवि माना जाता है, ठीक है। तो चलिए ये हो गई बात नम्मालवर के बारे में, इन, इनकी पुस्तकों के बारे में। अब हम आगे देख लेते हैं मधुकर कवि। तो दूसरे जो प्रमुख हुए हैं देखिए वो हुए मधुकर कवि। तो ये छठवें मधुकर कवि आलवार गरुड़ अवतार माने जाते हैं। तो देखिए किसके अवतार माने जाते हैं, गरुड़ अवतार माने जाते हैं। तो कई बार हो सकता है एग्जाम में इस तरीके से प्रश्न पूछ लिया जाए कि जो गरुड़ के अवतार कौन से आलवार को माना जाता है। तो छठवें जो आलवार हुए हैं मधुकर कवि। हालांकि इनका वास्तविक नाम हमें ज्ञात नहीं है। इनका जो मधुकर नाम पड़ा है ये इसलिए पड़ा है क्योंकि जो षटकोप जो गीतों को गाते थे अपने मधुर कंठ से, ठीक है, इसलिए इन्हें मधुकर कवि कहा गया है। मतलब इनकी वाणी इतनी मधुर थी कि इनका नाम ही बाद में क्या रख दिया था, मधुकर कवि रख दिया था। और इनका जो वास्तविक नाम है वो क्या है, अज्ञात है, और संस्कृत में इनका नाम मधुकर कवि ही माना गया है। क्लियर है। सातवें आलवार कुलशेखर राम के अनन्य भक्त थे। तो देखिए हमने पहले ही बात की कि ये राम और कृष्ण के ही भक्ति करते थे, और जो सातवें हुए हैं वो हुए हैं कुलशेखर। ठीक है, कुलशेखर राम के अनन्य भक्त थे। उसके बाद है आंडाल, जो बहुत महत्वपूर्ण है और कई जगह इसका नाम आपको अंदाल भी मिलेगा, है ना। तो यहाँ पर देख लेते हैं कि ये कौन थे। ये थी बारह आलवारों में आठवें आलवार पेरियालवार की पुत्री आंडाल। तो देखिए यहाँ पर दो चीजें होगी, जो आठवां आलवार भक्त था वो कौन था, पेरियालवार, ठीक है, और उनकी पुत्री हुई आगे आंडाल, ठीक है। तो ये एकमात्र महिला भक्त थी आलवारों में, है ना। और इनका जो संस्कृत का नाम है वो है गोदा। देखिए इनका जो संस्कृत का नाम है गोदा, हो सकता है एग्जाम में इस तरीके से भी पूछा जाए कि इनका संस्कृत नाम क्या है या इनका अन्य नाम क्या है, तो इनको गोदा के नाम से जाना जाता है और इन्हें दक्षिण की मीरा भी कहा जाता है। तो देखिए इनको दक्षिण की मीरा भी कहा जाता है। हालांकि मीरा इनसे बहुत लेट हुई, लेकिन बावजूद उसके मतलब उस जमाने में इस तरीके से महिलाएं जब एक तरीके से उतनी, उतना उनका वर्णन हमें नहीं मिलता है हिंदी साहित्य में, वहां पर आंडाल जैसी जो संत कवि कवित्री हैं उनका जिक्र कहाँ पर मिलता है, आलवार संतों के बारे में जब जब हम पढ़ते हैं। दिव्य प्रबंधनम के संकलनकर्ता रंगनाथ को अपना पति मानकर यह भक्ति में लीन रहती थी। तो देखिए जो रंगनाथ थे, जो दिव्य प्रबंधन के संकलन करता थे, उनको ये क्या मानती थी, अपना पति मानती थी और भक्ति में लीन रहती थी। क्लियर है। आगे हम देख लेते हैं दिव्य प्रबंधम के संकलनकर्ता रंगनाथ मुनि के बारे में थोड़ा सा, या फिर इनको कहते हैं रंगनाथाचार्य। क्लियर है। रंगनाथ मुनि को भी श्री संप्रदाय का प्रथम आचार्य माना जाता है। तो देखिए रंगनाथ जो मुनि थे उनको क्या माना जाता है, श्री संप्रदाय का प्रथम आचार्य। क्लियर है। तो हो सकता है यहां से ये प्रश्न बन जाए कि जो रंगनाथ मुनि है, या फिर यूं इस तरीके से पूछा जा सकता है कि जो श्री संप्रदाय है उसके प्रथम आचार्य है ना कौन है, तो वो है रंगनाथ मुनि। इनका समय नौवीं से दसवीं शती माना जाता है। इनका दार्शनिक ग्रंथ न्याय तत्व संस्कृत में है। तो देखिए इनका जो दार्शनिक ग्रंथ है उसका नाम क्या है, न्याय तत्व, है ना, और वो संस्कृत भाषा में है। रंगनाथ मुनि रामानुजाचार्य के पूर्ववर्ती आचार्य में प्रथम हैं। तो ये पहले जो हमने ऊपर वाली लाइन में पढ़ भी लिया, वैसे यहाँ पर देखिए नीचे एक इनकी पूरी श्रृंखला दी है कि कैसे ये आगे क्रम वाइज जाते हैं क्रमानुसार। हो सकता है इस तरीके से अब क्रमानुसार जो प्रश्न पूछे जाते हैं वहां से इसको इस तरीके से पूछ लिया जाए, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले रंगनाथ मुनि आएंगे, फिर फिर पुंडरीकाक्ष हैं, राम मिश्र, यमुनाचार्य और रामानुजाचार्य। तो इस तरीके से इनका एक तरीके से कालक्रमानुसार या रखा गया है इसको, ठीक है। आगे हम देख लेते हैं कि भक्ति काव्य के जो प्रमुख संप्रदाय हैं। तो अभी तो हमने बात कर ली आलवार संतों की, अब हम देख लेते हैं अपना जो दूसरा हमारा टॉपिक है वो है भक्ति काव्य के प्रमुख संप्रदाय। तो भारत में भक्ति का प्रचार प्रसार करने का श्रेय वैष्णवाचार्यों को जाता है, ये हम शुरुआत से पढ़ रहे हैं। इनकी समय अवधि ग्यारहवीं से सोलहवीं सदी तक मानी जाती है। तो देखिए कब से कब तक, ग्यारहवीं से सोलहवीं सदी तक माने जाते हैं जो प्रमुख संप्रदाय वगैरह वगैरह हैं वैष्णव आचार्यों के। ठीक है, वैष्णव भक्ति के आचार्यों का ग्रंथ भागवत महापुराण माना जाता है। तो देखिए कई बार इस तरीके से भी पूछा जा सकता है कि इनका आधार ग्रंथ क्या है, तो इनका आधार ग्रंथ क्या है, भागवत महापुराण। वैष्णव भक्ति के प्रमुख संप्रदाय और उनके वैचारिक आधार क्या हैं, आइए उनको देखते हैं। तो सबसे पहले आता है इसमें देखिए श्री संप्रदाय। तो इसको आगे देखिए लिखा है श्री राम विशिष्ट पुरुष हैं। तो ये क्यों लिखा है दोस्तों, ये मैं आपको बताता हूँ, ये ट्रिक है छोटी सी, इसको आपने याद कैसे रखना है। श्री से मतलब है श्री संप्रदाय और राम से अभिप्राय है इसके जो आचार्य हैं या प्रवर्तक हैं वो कौन है, रामानुजाचार्य। तो राम से क्या याद रखना है, रामानुजाचार्य। और विशिष्ट से क्या रखना है याद, विशिष्टाद्वैतवाद, जो इनका सिद्धांत है, जो इनका विचार है, दर्शन है। क्लियर है? तो इस तरीके से इसको क्या करना है, याद रखना है, श्री राम विशिष्ट पुरुष हैं। तो इस संप्रदाय के प्रवर्तक कौन है, रामानुजाचार्य। और इनकी परंपरा में रामानंद हुए हैं, जो हमने अभी आगे उसको अच्छे से पढ़ना है, जो रामावतार सॉरी जब हम रामावत संप्रदाय के बारे में पढ़ेंगे तो वो कहाँ से निकले, श्री संप्रदाय से ही, रामानुजाचार्य से ही आगे वो हुए हैं। क्लियर है? इन्होंने विशिष्टाद्वैतवाद का सिद्धांत दिया। देखिए ऊपर मैंने आपको बता दिया कि विशिष्ट से मतलब क्या है, विशिष्टाद्वैतवाद। तो विशिष्टाद्वैतवाद में देखिए क्या होता है कि इसके अनुसार यद्यपि जगत और जीवात्मा दोनों कार्यरत ब्रह्म से भिन्न हैं। ठीक है, जगत और जीवात्मा जो है, इंसान जो है एक तरीके से, वो क्या है, ब्रह्म से, ईश्वर से एक तरीके से भिन्न है, फिर भी वे ब्रह्म से ही अद्भुत है। परंतु वे हैं किससे, वो ईश्वर से ही है ना, हम ईश्वर से हैं और जो दूसरा संसार है वो वो भी क्या है, वो ईश्वर से। और ब्रह्म से उसका उसी प्रकार का संबंध है जैसा कि किरणों का सूर्य से। तो हमारा किस उससे, परमात्मा से कैसा संबंध है, जैसा किरणों का किससे होता है, सूरज से होता है। अतः ब्रह्म एक होने पर भी अनेक हैं, मतलब जो ईश्वर है वो एक होने पर भी क्या है, अनेक हैं। ठीक है दोस्तों, तो ये है विशिष्टाद्वैतवाद का अर्थ। तो कई बार एग्जाम में अब मिलान में इस तरीके से पूछा जा सकता है विशिष्टाद्वैतवाद, आगे उसका जो सिद्धांत है कि क्या ये बताता है। क्लियर है? तो इस वाली डेफिनेशन को भी आपने जरूर याद रखना है कि विशिष्टाद्वैत का विशिष्टाद्वैतवाद का मतलब क्या होता है। फिर आता है देखिए राम सगुण भक्ति का केंद्र। तो ये किस को केंद्र में रखते हैं, राम को केंद्र में रखते हैं। और सगुण भक्ति है ना, इनकी जो सगुण भक्ति है वो क्या है, उसके केंद्र में कौन है, राम है। ठीक है दोस्तों, अगला है तुलसीदास पर रामानुजाचार्य का प्रभाव अधिक था। देखिए जैसे ही राम और सगुण दो चीजें आ गई तो एकदम से हमारे दिमाग में यही चीज स्ट्राइक होनी चाहिए कि जो सगुण भक्ति अगर राम की बात की गई है तो तुलसीदास सबसे बड़े उसके कवि माने जाते हैं। क्लियर है?
आगे देखिए दास्य भाव की भक्ति। तो तुलसीदास की जो भक्ति थी वो क्या थी? दास्य भाव की भक्ति थी। ये तत्वमसि से अभिप्राय क्या मानते थे कि तू उसका सेवक है, ठीक है ना। तो ये इसका मतलब क्या मानते हैं कि तू उसका सेवक, तू मतलब जो इंसान है वो किसका सेवक है? ईश्वर का सेवक है, परमात्मा का सेवक है। तो ये था श्री संप्रदाय और इसकी जो ट्रिक है श्री राम विशिष्ट पुरुष हैं। तो कई बार एग्जाम में इस तरीके से पूछा जाता है कि श्री संप्रदाय के प्रवर्तक कौन है। मिलान के लिए बहुत बार ये प्रश्न आ गया है, है ना। तो इसकी हमें थोड़ी सी जानकारी होनी चाहिए। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। अगला जो है ब्रह्म संप्रदाय। तो इसकी ट्रिक है देखिए ब्रह्म द्वयी, ठीक है। ब्रह्म से ब्र में जो है तो ब्र से होगा ब्रह्म, और ब्रह्म में जो म छुपा हुआ है उसी में है, म से अभिप्राय है मध्वाचार्य। क्लियर है। द्वय से मतलब है द्वैता, द्वैतवाद, सॉरी द्वैतवाद। क्लियर है। तो इस संप्रदाय के प्रवर्तक हुए हैं मध्वाचार्य और इनका जन्म 1199 ईस्वी में कहाँ हुआ? बेलीग्राम में हुआ। किसका? ये हमारे जो मध्वाचार्य हैं। क्लियर है। फिर इन्होंने द्वैतवाद सिद्धांत दिया और इसका अर्थ है प्रार्थना करने और उस प्रार्थना को सुनने वाले दो रूप हैं। क्लियर है। तो देखिए द्वैतवाद का क्या मतलब है कि प्रार्थना करने और उसको सुनने वाला, मतलब जो इंसान और भगवान है वो क्या है? अलग अलग रूप हैं। ये कौन मानता है? द्वैतवाद। तभी तो इसका मतलब है दो, द्वैत से मतलब इसको द्वित्ववाद भी कहा जाता है। क्या बोलते हैं इसको? द्वित्ववाद भी इसको कहा जाता है। ठीक है। इसका जो लक्ष्य है देखिए वो है ब्रह्म को प्राप्त करना, मतलब ईश्वर को क्या करना, एक तरीके से प्राप्त करना, ईश्वरत्व को प्राप्त करना है। इसे पंचवेद सिद्धांत भी कहा जाता है। तो देखिए इसका दूसरा नाम भी क्या है ब्रह्म संप्रदाय का? पंचवेद सिद्धांत। तो वो पंचवेद कौन कौन से हैं? ये मानते हैं कि ईश्वर जो है वो जीव से भिन्न है, पहला ये सिद्धांत है। ठीक है। दूसरा कहते हैं कि ईश्वर जड़ पदार्थ से भिन्न है। तीसरा देखिए जीव जड़ पदार्थ से भिन्न है, एक जीव का दूसरे से भेद है। और अंतिम जो है एक जड़ पदार्थ का दूसरे जड़ पदार्थ से भेद है। तो मतलब ये कुछ एक सिद्धांत है इनके पांच अन्य, इसे पंचवेद सिद्धांत इसलिए कहते हैं। और असली जो है इसका इन्हें इन्होंने जो दिया है द्वैतवाद सिद्धांत। क्लियर है। तो ये था ब्रह्म संप्रदाय और इससे पहले हमने कर लिया अभी अपना जो श्री संप्रदाय था उसके बारे में। अन्य जो संप्रदाय हैं दोस्तों उनके बारे में हम विस्तार से चर्चा करेंगे अपनी अगली वीडियो में। फिलहाल आज के लिए हम इतना ही करेंगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा दोस्तों तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को subscribe करना ना भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।